संस्कृति के सच इस कार्यक्रम में पुनः आपका स्वागत है और त्योहारों के इसी क्रम में हम आप अपनी चर्चा आगे बढ़ाएंगे। दीपावली पर्व के साथ साथ जैसा कि मैंने पिछली श्रृंखला में बताया था कि कई त्यौहार हमारे पास आते हैं जिनको हम मनाते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी बताया, भारतीय जो त्यौहार हैं इनका एक विशेष महत्व है और प्रासंगिकता है। ये केवल त्यौहार मनाने के लिए ही नहीं मनाए जाते, अपितु ये एक संदेश भी जनता को देते हैं, लोगों को दिया जाता है। एक्चुअली हमारे देश के अंदर इस प्रकार की सामाजिक व्यवस्था रही है, समाज का विधान रहा है कि समय समय पर समयानुकूल दृष्टि से लोगों को चेताया जाता रहा है, बताया जाता रहा है कि हम क्या करें और क्या न करें। जैसा कि हम सब जानते हैं, दीपावली का जो त्यौहार है और जो दीपावली है वो फाइनेंशियल ईयर के रूप में, वित्त वर्ष के रूप में मनाया जाता है। एक ढंग से दीपावली अमावस्या का दिन में होती है, अमावस्या के दिन होती है, तो उस ढंग से एक फाइनेंशियल ईयर का एंड भी हम उसको कह सकते हैं होता है और उसके बाद नया वित्त वर्ष का प्रारंभ हो जाता है। तो जो नए वर्ष, वित्त वर्ष का जो प्रारंभ होता है और पुराने वित्त वर्ष का जो अंत होता है, उसमें हम लक्ष्मी की पूजा करते हैं, वित्त की दृष्टि से, धन धान्य की दृष्टि से, समृद्धि की दृष्टि से। अब जय जब नए वित्त वर्ष का प्रारंभ होता है तो उसमें नए वित्त वर्ष में हमारा राष्ट्र, हमारे समाज के लोग समृद्ध कैसे बने, धन धान्य से संपन्न कैसे हों, पूरा वर्ष उनके लिए खुशियां कैसे लेके आए, उस दृष्टि से ये गोवर्धन पूजा की जाती है। गोवर्धन जैसा कि इसके नाम से स्पष्ट है, गो का अर्थ है गाय और वर्धन उनका संवर्धन करना। यहाँ पर हमारी संस्कृति में ये बताने का प्रयत्न किया गया है, यदि किसी राष्ट्र की समृद्धि चाहिए, यदि किसी राष्ट्र के लोगों को सुख और समृद्धि की आवश्यकता है, समृद्ध राष्ट्र हम देखना चाहते हैं, स्वस्थ लोगों को देखना चाहते हैं, क्योंकि कोई भी राष्ट्र की जो समृद्धि है लोगों की समृद्धि और उनके स्वास्थ्य से जुड़ी हुई है। जिस राष्ट्र में लोग बहुत ज़्यादा रुग्ण होंगे वो राष्ट्र भी समृद्ध नहीं बन सकता है, और जिस राष्ट्र में गरीबी होगी, धन धान्य की कमी होगी, जीवन की वस्तुओं को जीने का अभाव होगा, वो राष्ट्र भी संपन्न नहीं हो सकता है, समृद्धिशाली नहीं हो सकता है। तो उसके लिए यहाँ पर एक संदेश दिया गया है कि गोवर्धन, यदि हमें राष्ट्र की प्रोग्रेस करनी है, उसकी उन्नति करनी है, राष्ट्र में रहने वाले लोगों की हम समृद्धि चाहते हैं, तो जितना हो सके उतना गायों का संवर्धन किया जाए। जो गाय है भारतीय अर्थव्यवस्था का मूल रही है प्राचीन काल से, और इस अर्थव्यवस्था के मूल में गाय का महत्व बहुत अधिक है, क्योंकि गाय सब प्रकार के कार्यों को पूरा करती है। एक छोटा सा श्लोक आता है संस्कृत में, उसमें कहा गया है गोमय वसति लक्ष्मी गोमूत्रे धन्वंतरी, कि गाय का जो गोबर है उसमें लक्ष्मी का निवास है। क्योंकि गाय के गोबर की खाद बनाई जाती है और वो खाद बना के हम पेड़ पौधों को, अपनी कृषि व्यवस्था को बढ़ा सकते हैं, अच्छा अन्न उत्पादन कर सकते हैं। और ये जो है इसलिए कहा गया कि गाय के गोबर में लक्ष्मी का निवास है, अर्थात समृद्धि का निवास है। जब उस गोबर का सही प्रयोग किया जाएगा खाद के माध्यम से, तो उससे जो वनस्पतियां हैं, जो अन्न है, वो बहुत आयत में इस देश में उत्पन्न होगा। और आज की प्रासंगिकता भी ये है कि वन संरक्षण की आवश्यकता है। जितना ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है, ऊष्मा हमारे वातावरण में बढ़ रही है, उसका एकमात्र उपाय है कि वन संरक्षण हो, वन संपदा अधिक बढ़े और गरीबी के लिए धन धान्य संपन्न राष्ट्र हो, सब लोगों को भोजन मिले, सब लोगों को आ, कोई भी व्यक्ति भूखा न सोए। इस देश के अंदर आज बड़ी गंभीर व्यवस्था है, अवस्था है लोगों की। करीब 25 करोड़ लोग इस देश में ऐसे हैं जो गरीबी की रेखा से नीचे हैं और कई बार उनको हर रोज़ जितना आवश्यक है उतना भोजन भी खाने को नहीं मिलता। तो ऐसी अवस्था में गाय का बड़ा महत्व है। तो एक तरफ तो गाय का गोबर है और दूसरी तरफ गाय का मूत्र है, गोमूत्र। गोमूत्र कहता है गोमूत्रे वसति धन्वंतरी, जो धन्वंतरी वैद्य है उसका गोमूत्र में निवास है। अर्थात ये जो गोमूत्र है ये करीब मनुष्य की 50 के करीब जो बीमारियां हैं उनको दूर करता है। तो जितना बड़ा सिंपल है, उससे जो हमारी दवाइयाँ हैं, जो मेडिसिन्स हैं, अगर गोमूत्र का हम प्रयोग करते हैं तो आधे रोगों का हमारा इलाज हो जाता है। इतने गरीब लोग इस देश में हैं जो दवाइयों पर खर्चा नहीं उठा सकते हैं, उनको वहन नहीं कर सकते हैं। यदि उनमें इस प्रकार की चेतना, ऐसी जागृति लेके आई जाए कि किस प्रकार से गोमूत्र के प्रयोग से विभिन्न रोगों को शांत किया जा सकता है, तो वो लोग भी स्वस्थ इस देश के अंदर जीवन यापन कर सकते हैं। तीसरा, गाय का घी है, गाय का दुग्ध है और गाय का दही है। इन चार पांच चीज़ों को मिला के पंचगव्य बनता है। जो गाय का दूध है वो सर्वोत्तम है, क्योंकि किसी भी देश के जो युवा पीढ़ी है, जो बच्चे हैं, बच्चों का अच्छा स्वस्थ बचपन उनका व्यतीत हो, उसके लिए आवश्यक है कि उनको दुग्ध पूर्ण मात्रा में मिले। कहते हैं कि जो गाय है, गाय का जो हम्प होता है उसमें एक सूर्य केतु नाड़ी होती है और उस सूर्य केतु केतु नाड़ी के माध्यम माध्यम से, नाड़ी के द्वारा गाय सूर्य के माध्यम से करीब एक किलो दूध में एक मिलीग्राम के करीब सोना उत्पन्न भी करती है। और गाय के दूध में ये जो पीलापन होता है ये उस सोने के ही कारण है। और जो स्वर्ण है वो अनेक आयुर्वेद में तो भस्मों में स्वर्ण का प्रयोग किया जाता है, स्वर्ण की भस्मों का प्रयोग किया जाता है जिससे शरीर स्वस्थ रह सके, रोग मुक्त हो सके। और स्वर्ण वैसे भी ऊर्जा का प्रतीक है, एनर्जी है उसके अंदर और एनर्जी का स्रोत है वह। तो इस प्रकार का दुग्ध यदि छोटे बच्चों को उनके शैशव काल में पिलाया जाए तो बच्चे बहादुर भी बनेंगे, अच्छे स्वस्थ भी रहेंगे, हृष्ट पुष्ट होंगे और राष्ट्र के लिए उनका योगदान बनेगा। उनका दिमाग बहुत अच्छा चलता है। गाय के घी की एक विशेषता है कि गाय का घी बहुत सूक्ष्मता से शरीर के अंदर फैलता है और गाय जो मनुष्य का जो मस्तिष्क है उसका विकास करता है। तो जो गाय का घी है, गाय का मक्खन है, गाय की लस्सी है, गाय का दूध है, ये हमारे भोजन का कार्य करते हैं। इससे जो गरीब व्यक्ति है वो भी गाय पाल सकता है और अपने बच्चों को अगर बहुत ज़्यादा फलों पे और उन पे ज़्यादा वो व्यय नहीं कर सकता है, केवल गाय का दूध पिलाए, लस्सी पिलाए तो भी उसके बच्चे अच्छा विकास करेंगे, बुद्धिमान बनेंगे, शक्तिशाली बन सकते हैं। तो इस प्रकार से गो संवर्धन की आवश्यकता है। और हमारे यहाँ तो कहा भी गया है, एक संस्कृत में श्लोक है, कहता है पांच छः चीज़ें होती हैं जिनसे जो पृथ्वी को धारण करती हैं। वो पांच छः चीज़ें क्या हैं? कहता है गो भी विप्रैश्च वेद भी सत्यवद भी अलुब्ध ही दानशीलैर सप्त भी धार्यते मही, कि गायों के द्वारा इस पृथ्वी का धारण होता है। जो दानशील लोग हैं, जो चैरिटी करते हैं, उनके द्वारा ये पूरा समाज चलता है। जो लोभी लोग नहीं हैं, जो उदारवादी हैं, उनके द्वारा समाज चलता है, ये राष्ट्र चलता है। जो ज्ञानी लोग हैं उनके द्वारा समाज चलता है। जो सत्य मार्ग पर चलने वाले हैं वो सब इस पृथ्वी को धारण करते हैं। अर्थात इनके द्वारा ही ये सामाजिक व्यवस्थाएं चल सकती हैं, अन्य लोगों के द्वारा नहीं चल सकती। तो गाय भी उनमें से एक सात चीज़ों में से एक बस वो है, फैक्टर है जो कि समाज को, राष्ट्र को चलने में सहायता देता है। तो ये जो गोवर्धन पूजा है ये इसीलिए करते हैं कि ये राष्ट्र की समृद्धि के लिए गायों का जितना अधिक हो संवर्धन हो। ऐसे देश हैं इस पृथ्वी पर जहाँ पर गायों की संख्या मनुष्यों की संख्या से अधिक है। कोरिया एक ऐसा देश है जहाँ पर गायों की संख्या वहाँ पर रहने वाले लोगों की संख्या से ज़्यादा है। डेनमार्क ऐसा देश है जहाँ पर गायों की संख्या रहने वाले लोगों की संख्या से ज़्यादा है। इस देश में, भारतवर्ष में भी जब भारत आज़ाद हुआ उस समय गायों की संख्या भारत के लोगों की संख्या से ज़्यादा थी, परंतु आज वो संख्या न्यून हो गई है। आवश्यकता है कि हम इस गोधन की रक्षा करें और ये जो गोधन है ये हमारे राष्ट्र को धन धान्य से संपन्न बनाएगा। गोवर्धन के साथ एक अन्य कथा भी है, एक इतिहास भी जुड़ा है कि श्री कृष्ण ने भी ब्रज के लोगों को गोवर्धन, जब वहाँ पर बहुत अकाल वर्षा हो रही थी ब्रज के अंदर, तो सब लोग, वो जो पर्वत है वहाँ एक छोटा सा ऊंचा स्थान था, वहाँ पर सब लोगों ने शरण ली और वहाँ पर श्री कृष्ण ने उनको उपदेश दिया कि अकाल वर्षा न हो, समय पर वर्षा हो, पर्यावरण ठीक रहे, उसके लिए आवश्यक है कि आप गायों का संवर्धन करें, गौ गौवों की रक्षा करें। और उसी नाम से, उसी उपदेश से वह जो स्थान था, वह जो पर्वतीय स्थान था, उसका नाम भी गोवर्धन पर्वत पड़ा। और हमारे यहाँ वैदिक साहित्य में बड़ा इसका महत्व दिया जाता है यज्ञ का। अगर यज्ञ के माध्यम से हम पंचगव्यों से यज्ञ करते हैं तो समय पर वर्षा होगी और समय पर अनावृष्टि भी होगी। वर्षा की जब आवश्यकता है तब होगी और जब आवश्यकता नहीं है तब नहीं होगी। यजुर्वेद का एक मंत्र भी है, वो कहता है दोग्ध्रीर धेनु, जिस राष्ट्र के अंदर दूध देने वाली गायें होती हैं उस राष्ट्र निकामे न पर्जन्यो हो वर्षतु। समय समय पर जब आवश्यकता होती है जो पर्जन्य है वो वर्षा करता है। और कहता फलवत्यो न औषधया, और जो फल फूल खूब उगते हैं, औषधियाँ खूब उत्पन्न होती हैं। और योगक्षेमो न कल्पताम, और सब लोगों के लिए योग जो अप्राप्य है, जो प्राप्त नहीं है वो वस्तुएं उनको प्राप्त होती हैं और क्षेम भी प्राप्त होता है। जो प्राप्त हुई वस्तुएं हैं उनकी रक्षा भी वो कर सकते हैं और इससे पूरे राष्ट्र की समृद्धि होती है। इस ये जो मंत्र है यजुर्वेद के 22वें अध्याय का 22वां मंत्र, इसको राष्ट्रीय प्रार्थना के रूप में भी गाया जाता है। तो इस प्रकार से ये जो गोवर्धन है, श्री कृष्ण ने भी ब्रज के लोगों को यही उपदेश दिया, आप आप गायों का ज़्यादा संवर्धन करें, उसके गोबर से, उसके पंचगव्य से जब हम यज्ञ इत्यादि करेंगे तो ये अकाल वर्षा नहीं होगी और समय पर वर्षा होगी, जितना चाहे उतनी वर्षा होगी, ताकि उससे राष्ट्र की समृद्धि भी बनती है। और आपको एक और सूचना दूं, ये जो गाय का गोबर है ये भी बहुत उपयोगी है। गाय का जो गोबर है ये मॉस्किटो रेपेलेंट है, मच्छरों को भगाता है। इसके, इसका धुना, धुआं करने से मच्छर दूर हो जाते हैं। और वैसे भी जितने भी पैथोजेनिक बैक्टीरिया हैं वातावरण में, जो रोग उत्पन्न करने वाले विषाणु हैं, गाय के पंचगव्य के हवन के द्वारा वो भी दूर होते हैं। तो इस प्रकार से ये जो गोवर्धन पूजा है ये एक दृष्टि से राष्ट्र की समृद्धि के लिए किए जाने वाले उपाय और लोगों को बताया गया है कि किस प्रकार से आप गौओं के संवर्धन से राष्ट्र का संवर्धन कर सकते हैं। धन्यवाद।